भारतीय फिल्म साज KK Radhamohan ने बॉलीवुड की दो ब्लॉकबस्टर्स फिल्मों bajrangi bhaijaan और rowdy rathore की सीक्वल के स्क्रिप्ट की तैयारी कर ली है। प्रोड्यूसर KK Radhamohan ने हाल ही में भारतीय मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मुसन्निफ विजेंद्र प्रसाद ने rowdy rathore 2 की स्क्रिप्ट लिख ली है, हम अब फिल्म के लिए अच्छी कास्ट की तलाश में हैं। उन्होंने कहा कि bajrangi bhaijaan 2 पर भी काम जारी है, इसका स्क्रिप्ट भी तैयार है, हमने salman khan को स्क्रिप्ट दिखाना है, उसके बाद देखेंगे कि आगे क्या होता है। राधा मोहन ने इस बात की तस्दीक नहीं की कि rowdy rathore 2 में akshay kumar काम करेंगे या इनकी जगह कोई और अदाकार मरकजी किरदार अदा करेगा, जबकि गुज़िश्ता साल ये कियास आराइयाँ की जा रही थीं कि rowdy rathore 2 में सिद्धार्थ मल्होत्रा और कियारा आडवाणी मरकजी किरदार अदा करेंगी, लेकिन फिल्म साजों की जानिब से इस खबर की कोई तस्दीक नहीं की गई थी। दूसरी जानिब साल 2021 में salman khan ने एक इवेंट के दौरान bajrangi bhaijaan की सीक्वल की तस्दीक की थी। वाज़ेह रहे कि संजय लीला भंसाली की प्रोडक्शन में 45 करोड़ के बजट से 2012 में रिलीज होने वाली फिल्म rowdy rathore में akshay kumar की मद्दे मुकाबिल सोनाक्षी सिन्हा ने मरकजी किरदार अदा किया था, जबकि फिल्म ने भारत में 133 करोड़ का बिजनेस किया था। साल 2015 में रिलीज होने वाली सुपरहिट फिल्म bajrangi bhaijaan की कहानी एक पाकिस्तानी बच्ची पर मबनी थी जो भारत में अपनी मां से बिछड़ गई थी और बाद में salman khan ने इसे अपने वतन यानी कि पाकिस्तान वापस पहुंचाया था।